फिल्म चुरू होती है जौन कटर से जो की एक छोटी बच्ची के सामने ट्रिक परफॉर्म करते हुए मैजिक की तिन स्टेज़ बदाता है सबसे पहली स्टेज होती है जहांपे मैजिशन पंची या कार्ण्स ऐसी कोई चीज़े दिखा कर टेस्ट करने को बोलता है कि यह चीज असली है या नहीं दूसरी स्टेज होती है दे टर्न जहाँ वे मिजीशन फिर उस चीज को गायब करते हैं लेकिन ओडियन्स तालिया तब तक बचाते नहीं है जब तक ये गायब हुई चीज ओडियन्स के सामने बिल्कुल उसी तरह वापस नहीं आ जाती और जब तालिया बचती है तब उसी क वो स्टेज त्री याने दप्रेस्टीज कहा जाता है जो एक मिजीशन के लिए सबसे जरूरी होता है इसी एक्स्प्लेनेशन के साथ हम अतीत में जले जाते हैं और हम मशूर जादूगर रॉबर्ट एंजीनियर को देखते हैं जापे मैजिक शो में रॉबर्ट एंजीनर सामने खड़े होते हैं जिसके उपर जादा वल्टेज की बिजली पढ़ रही थी एंजीनियर उस चेमबर में जाते हैं जहां उसके पहरों के नीचे से टोर खुलते हैं और वो नीचे एक वाटर टैंक में गिर जाते हैं और वाटर टैंक लॉक हो जाता है वही दूसरी तर कि एंजीनियर वाटर टैंक में डूब रहे हैं वो उन्हें बचाने के लिए जाता हैं लेकिन दर्वाजा टाइम पे खोल नहीं पाता और उनकी जान चली जाती हैं इसी दर्मान वहाँ पे कटर आ जाते हैं उन्हें लगता हैं कि बॉडन ने ही एंजीनियर की मैजिक ट्रिक कि लिए जान पूअ के उन्हें टैंक में डुबाने की कोशिश की हैं इसलिए वो बॉडन को पुलीस के हवाले करते हैं एंजीनियर को मारने के खिला कुछ समय के बाद उसे हम कोर्ट में देखते हैं क guessing कोर्ट में मिंस्टर कटर को उस ट्रिक को कटर इंकार करते हैं इसलिए सीक्रेटली जच को इस ट्रिक के बारे में बताया जाता है आप ये ट्रिक जानने के बाद उन्हें पता चलता है ओल्डर पहले से ही वहाँ पे काफी टाइम से मौजूद था इसलिए उसे मुझरिम करार देकर फासी की सजा सुनाई जाती है अब बॉर्डन उसे अपने असिस्टेंट फॉलिन के पास बेजता है लॉयर फॉलिन के पास मिलने जाते हैं और उससे बॉर्डन के फेमस ट्रांसपोर्टेट मैं की ट्रिक पूछता है जो उसे लॉर्ड कैटलाव के लिए खरीदनी थी ये ट्रांसपोर्टेट मैं की ओरीजनल ट्रिक क्या है यह हमीं जल्दी पता चलेगा तो बॉर्डन सीधा मना कर देता है लेकिन लॉयर ओवेन उसे बताता है कि लॉड काडलो बॉर्डन जाने के बाद उसके बेटी को भी अडॉप्ट कर लेंगे और साथी लॉयर लॉर्ड काडलो के तरफ से बॉर्डन को एंजियर की एक डायरी भी देता है जिसमें उसकी सारी ट्रिक्स लिखी होती है लेकिन बॉर्डन वो डायरी को लेकर बिना कुछ कहे वापस चला जाता है वो अभी भी ट्रांस्पोर्टेड मैन की ट्रिक देने के लिए तयार नहीं था यहां से कहानी वापस फ्लैश बैक में जाती है और हम एंजियर को देखते है जब वो जिन्दा था तब वो अमेरिका साइंटिस टेसला से मिलने आये थे जहां पे वो एक अनोखी मशीन उनसे बनवाना चाहते थे लेकिन साइंटिस टेसला उसे मना कर देते है अब निराज होके वो वापस अपने होटेल में चलाता है और वो एक डाइरी पढ़ने लगता है और अपने पुरानी जिन्दगी के बारे में सोचने लगता है जहां पे एंजियर खुद और बॉर्डन दोनों काफी अच्छी दोस्त थे और वो दोनों भी मजिशिन मिल्टन के लिए काम किया करते थे इनके साथ जूलिया नाम के लड़की भी होती है दरसल वो एंजियर की पतनी थी और वो भी मिल्टन के लिए काम किया करती थी एक दिन stage performance के वरक्त हम water tank trick देखते हैं जहांबे जूलिया के हाथ पे अरबान के उसे water tank में डाला जाने वाला था और उसके हाथ के रसे के guard सही है कि नहीं इसके लिए audience से ही एंजियर और बॉर्डन आते हैं और फिर जूलिया को tank में डाला जाता है और थोड़ी देर के बाद जब परदा उठता है तब चूली वहाँ नहीं थी वो tank के बाहर होती हैं ये magic देख लोग तालिया बजाने लगते हैं लेकिन backstage पे जाकर बॉर्डन इंजिर से कहता है कि Milton boring है और उसकी ये trick काफी पुरानी है इसलिए उन्हें bullet catch trick करनी चाहिए bullet catch trick में अधर असल जो magician audience में से किसी इनसान को बुलाया जाता है ताकि वो बंदुक loaded है या नहीं ये देखे फिर एक magician सामने वाले दूसरे magician को bullet fire करेगा और ये bullet सामने वाला जादू कर पकड़ लेता है बिना उसे चोट आए यूजिली इस trick में magnet यूज किया जाता है ताकि सामने वाला magician उस bullet को अपने पास कीचवर उसे चोट ना आए लेकिन वही जून कटर आते हैं और कहते हैं कि ये trick बिलकुल suicide की तरह है अब कुछ दिनों के बाद वापस एक stage performance होने वाला था जूसमें जूलिया को वापस water tank में डाला जाने वाला था तब बॉर्डन सोचता है कि जब जूलिया पानी के अंदर जाएगी तब एक नई तरह की guard बांदी जाएगी और वो cutter को दिखाता है लेकिन cutter मना करते हैं और कहते हैं कि ये guard पारी में नहीं खुल सकती जिसमें जूलिया की जान भी जा सकती है लेकिन बॉर्डन तो नहीं मानता लेकिन जूलिया भी इस नए experiment के लिए तयार होती है और उस नए guard को ये approve किया चाता है इसी दर मैं शहर में एक दूसरा magician आया होता है और cutter इन दोनों को भी उसकी एक खास magic trick दूनने के लिए कहता है और जो भी इन दोनों में से magic trick पता लगाएगा वो उसे एक magician के साथ 10 minute stage पर रहने का मौका देगा अब दोनों show देखने जाते हैं जहां वो Chinese man magic से एक fish tank सबके सामने table पर लाता है और वहाँ बॉर्डन उस magician की trick समझ जाता है और कहता है कि वो Chinese magician बस अपाहिज होने का नाटक कर रहा है असल में वो चीजों को अपने कपड़ों में टांगों के बीश में चुपा कर stage में लाता है और उसके बाद बॉर्डन को stage पर magician के साथ काम करने का मौका मिलता है जहां वो सारा से मिलता है और दोनों भी एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं वही वापस main show के दरमयान अटर टैंक वाली trick दुबारा stage पर perform की जाती है जहां पर फिर से बॉर्डन और एंजर आते हैं जूली की नोट को बानने के लिए यहां पर बॉर्डन जूली से इशारों में बात करते हुए नोट बदल देता है और एक मिनिट पूरा होने पर जब जूली बाहर नहीं आती तब ही कटर वो शिशा तोड़ने के लिए stage पर जाता है तब हम देखते हैं कि जूली काफी तड़प रही होती है लेकिन यह लोग कुछ कर पाए इसके पहले ही उसकी चान चली जाती है एंजर बॉर्डर को ही इस चीज का गुनेगार समझता है और फ्यूनरल के दिन उसे पूछता है कि उसने कौन सी नोट बांदी थी यूगि जूलिया हर एक नोट खोलने में काफी सफल होती थी लेकिन बॉर्डर के आखों में कोई भी दुख दर्थ नहीं था और वो कहता है मुझे नहीं याद है और वहाँ से चला जाता है बस इसी दिन से दोनों में काफी दुश्मनी शुरू होती है और इंजियर ठान लेता है कि वो हर पल बॉर्डर की सारी खुशिया चीन लेगा दोनों भी मेंजिशन अपने अपने रास्ते चले जाते हैं और अपने अपनी शो करने लगते हैं आप कुछ दिन के बाद बॉर्डर और सारा शादी कर लेते हैं फिर बॉर्डर एक मैनेजर रखता है जिसका नाम फॉलन होता है और कुछी समय के बाद सारा प्रेगनेंट होती है जिसे सुनकर बॉर्डर बहुत ही खुश होता है और बताता है कि वो एक बुलेट कैच ट्र त्रिक दिखाने के लिए वो ओडियंस में सी किसी को बुलाता है जो कि दरसल एंजियर होता है जो गेट अप बदल कर आया होता है एंजियर गन को हाथ में पकड़ते हुए उसने चुपाई हुए गुलेट डाल देता है और गन को बॉड़न की तरफ रखकर और उसे पूछता हैं जो कि एक बार फिर काम शुरू करना चाहता था जिसके लिए करटर एंजियर से मिलता है अब एंजियर खुद को एक नाया नाम देता है और एंजियर को ओलिविया नाम की तर नई एंजिनियर दोनों को पिंजरे पर हाथ रखने के लिए कहता है और वहाँ पे male participant की दो उंगलिया नहीं थी और एंजिनियर पहचान जाता है कि वो और कोई नीबल की बॉर्डन है और बॉर्डन एक गरत वाहर खीच देता है जिसमें की पंची मारा जाता है और उस लेडी का हाथ भी कट हो जाता है ये सब होने के बाद थेटर का manager उस show को बन करवा देता है और एंजिनियर का नाम भी खराब होता है अब कुछ दिन के बाद कटर एंजिनियर को एक exhibition में जानी की सला देता है ये एक science exhibition था और यहाँ पे तरह तरह की machines रखी गई थी और यही पे निकोला टेसला इनकी काफी बड़ी machine भी होती है उसी exhibition में एंजिनियर बॉर्डन को भी notice करता है अब वहाँ से निकलती हुए वो बॉर्डन का पीछा करता और देखता है कि बॉर्डन बॉर्डन की एक छोटी बच्ची भी है और वो अपने पतनी के साथ बहुत ही खुश है और एंजिनियर को बॉर्डन के उपर गुसा और खुद के लिए बुरा फिल होने लगता है यूगि उसका परिवार नहीं था अब ये था इन दोनों का भी अतीद वही हम प्रेजेंट में आते हैं जहाँ पर एंजिनियर साइंटिस टेसला से मिलने की काफी कोशिश कर रहा था और वो फाइनली मान जाते हैं जहाँ पर एंजिनियर निकोला टेसला से एक खास मशीन बनाने के लिए कहता है और फिर एंजीनियर वापस अपने जगा चलाता है और कहानी वापस फ्लैश बैक में जाती है और देखते हैं कि बॉर्डन और एंजीनियर अकसर एक दूसरी के शो में आया करते थे और एक दूसरे के ट्रिक्स देखा करते थे ऐसी ही एंजीर एक दिन बॉर्डन के शो में ए दूसरे दर्वाजे से निकल कर बाहर आता है उस बॉल को पकड़ते हुए यानि कि वो सीधा एक दर्वाजे में जाता है और दूसरे से निकलता है लोगों की साम दे और यहीं बॉड़न की सबसे फेमस तर ट्रांसपोर्टेड मैन ये ट्रिक थी जिसे देए एक एंजर काफी गलव्स थे उम्ली कठ होने के कारण वो पहना करते थे बॉड़न के साथ होने वाले कॉम्पिटिशन में एंजर भी वही ट्रिक इस्तमाल करता है जिसके लिए वो एक बॉड़ी डबल भी तूनता है अब ये ट्रिक स्टेज पर पफॉर्म की जाती है जहां एक दर्वाजे से एंजर स्टेज के नीचे जाता है और उसी टाइम उसका बॉड़ी डबल दूसरे दर्वाजे से स्टेज पर आता है जिससे लोग गाफी हैरान होते हैं और पूरा माहूल टालियो से गूजने लगता है लेकिन ये बात एंजर को पसंद नहीं आ क्योंकि क्योंकि मैजिक क जो तीसरा स्टेज रहता है दो प्रेस्टीज याने लोगों के सामने तालिया सुनना वो उसे महसूस नहीं कर बारा था क्योंकि लोगों के सामने उसका बॉड़ी डबल था अब बॉड़न की ट्रिक पता करने के लिए एंजियर अपने असिस्टें ऑलिविया को उसके पास भेजता है लेकिन वो तयार नहीं होती लेकिन फिर भी वो उसके पास भेजता है और बॉड़न का भरोसा जीदने के लिए अलिविया उससे प्यार का नाटक करने लगती है कुछ दिन बीच जाते हैं लेकिन वो बॉड़न को सच में पसंद करने लगती है और उसे एक दिन स सारी सच्चा ही बता देती है कि एंजियर के कहने पर वो यहां पे उसकी ट्रिक सीखने के लिए आई थी अब यह सुनते ही बॉड़न काफी गुसा होता है और एंजियर के अगले शो में बॉड़ी डबल का राज वो सारे ओडियंस के सामने लाता है और स्टेज के नीचे जमी एक बॉड़ी डबल इस्तवाल करता है लेकिन एंजियर उसकी बात नहीं मानता तभी ऑलीविया एंज्यर को Bòden की एक डायरी देती है लेकिन उस डायरी में भी सारी चीज एक Code Word में लिखी हुई थी एंज्यर उस डायरी को अपने पास रख लेता है और Olivia को कहता है कि वो Bòden को छोड़ दे लेकिन Olivia मना करती है और उसे कहती है कि वो सच में अब बॉर्डन को पसंद करने लगी है आप एंजियर डायरी डिकोर्ड करने के लिए Fallen यानि बॉर्डन के मैनेजर को किड्नाप करता है जिसको बचाने के लिए बॉर्डन एक पेपर एंजियर को देता है लेकिन जब एंजियर वो पेज खोलता है तो वो देखता है उसमें लिखा हुआ था टेसला यानि कि साइंटिस टेसला जिससे एंजियर को लगता है कि टेसला ने यहीं ऐसी कोई मशीन उसके लिए बनाई है जिससे कि वो एक जगा से दूसरे जगा ट्रांसपोर्ट हो सकता है इसलिए वो साइंटिस टेसला से मिलने जाता है तो वहीं दूसरे तरफ बॉर्डन और उसकी पतनी सारा इनका रिलेशन भी खराब होने लगता है इसके वज़े से बॉर्डन का उलिविया के साथ अफेर शुरू होता है और बॉर्डन की रोज रोज बदलती हुए नेचर के काहरन सारा अभीचारी स्यूसाइट कर लेती है अब वही हम प्रेजन्ट में आते हैं जहां भी एंजियर बॉर्डन की वही डायरी को पढ़ रहा था और उसे ये पता चलता है कि बॉर्डन ने ये डायरी ओलिविया के हाल वे जान बूच कर दी है और उसमें साफ साफ लिखा हुआ था कि उसकी डायरी डिकोड करने से टेसला का कोई लेना देना नहीं है ये सुनने के बावज़ोद भी एंजियर साइंटिस्ट टेसला के पास जाता है और उनसे पूचता है कि क्या उन्होंने कभी किसी के लिए कोई मशीन बनाई थी तो वो मना करते हैं लेकिन एंजियर उन्हें एक मशीन बनाने के लिए कहता है जो किसी भी वस्तू को एक जगा से दूसरे जगा पर टेलिपोर्ट कर सकती है कुछ दिन के बाद वो मशीन तयार होती है और एंजियर उनके पास टेस्टिंग के लिए आता है जहाँ पे वो एंजियर के काफी सारी हैट्स को उस मशीन में भेजते हैं ताकि वो ट्रांसपोर्ट हो सके और इने टेस्ट आपजेट के बाद वो एक बिल्ली को इस मशीन द्वारा भेजने की कोशिश करते हैं लेकिन वो बिल्ली कभी भी ट्रांसपोर्ट नहीं होती और एंजियर नाराज होकर वहां से जाने लगता है लेकिन बाहर आने के बाहर एंजियर देखता है कि सेम वैसी ही बिली घर के बाहर थी और साथ ही कुछ हैट्स भी थी जिसकी टेस्टिंग उन लोगों ने थोड़ी देर पहले की थी के बाद वो समझ जाता है कि ये मशिन कोई ट्रांस्पोर्ट नहीं करती बलकि object को duplicate करती है याने kind of उसका clone बनाती है अब एंजियर उस मशिन को लेने की बात करता है लेकिन साइंटिस टेसला उसे कुछ और दिन मांगता है उसे टेस्ट करने के लिए अब कुछ दिन के बाद एंजियर जब वापस आता है तब वो देखता है कि थॉमस एडिसन के लोगों ने टेसला इनके पूरे जगा को बरबात कर दिया था लेकिन टेसला इनों ने वो मशिन already एंजियर के hotel में भेज़ दी होती है और साथ में ये भी message लिखा होता है कि ये machine कभी भी use नहीं करना लेकिन फिर भी वो machine अपने पास लेके आते हैं और एक नए शो की शुरुआत करते हैं और cutter को बुलाते हैं और इस बार अपने set पर काम करने के लिए सिर्फ ऐसे लोगों को रखता है जिने कुछ भी ट्रिक को स्टेज पर दिखाने के लिए सब भी तैयारिया करने लगते हैं इसे दर में दूसरी दूरफ हम ओलिविया को देखते हैं जो गुस्से में लंडन चली गई थी वो वापस आती हैं और बॉर्डन उसे मिलता हैं और उसे बताता है कि वो उससे प्यार करता हैं लेकिन एंजियर वापस आया है एक नए ट्रिक के साथ इसलिए वो भी उसका शो देखने के लिए जाता है शो के दर मैं एंजियर स्टेज पर थाम और वो अपने चेंबर में जाता है जिसके उपर काफी जादा बिजली की रोशनी पड़ रही दिन और बिजली के बंद होते ही एं अगले शो में बॉडन फिर से जाता है ये ट्रिक देखने के लिए इस बार किसी तरह बैक स्टेज जाकर वो पता करने की कोशिश करता है कि स्टेज के नीचे ऐसा क्या है जिससे एंजियर इतने जल्दी ओडियंस के बीच में वापस आता है यहाँ पर हमें पता चलता है कि यह वही शो था जो मुवी के स्टार्टिंग में हमने देखा था लेकिन यहाँ पर बॉडन जब बैक स्टेज जाता है तब एंजियर को डूपता हुआ देखता है और उसे शीशा तोड़ कर बचाने की कोशिश कर रहा था लेकिन फिर भी एंजियर की मौध हो जाती है उस के बाद प्रेस्टिज परफॉर्मेंस से जूड़ी सारी ट्रीक्स और सामान लॉड कार्ट लोग नाम के किसी एक नए शक्स खरीद लेता है और बॉडन को अरेस्ट किया जाता है अब आते हैं हम प्रेजन सिचुएशन में जहां पे बॉडन जेल में होता है और अपने बे सानेवल की एंजियर है और अपनी बेटी उसके पास देख वो काफी गुस्सा होता है और अपने बेटी से उसे दूर रहने के लिए कहता है और साथी ओरीजनल ट्रांसपोर्टेड मैन की ट्रिक को पेपर पे लिखके वो उसे देता है लेकिन एंजियर भी ना पड़े ही उ जल्दी वापस आएंगे वही हम कटर को देखते हैं जो लौड कालडाव से मिलने उसके घर आते हैं और उन्हें भी पता चलता है कि और कोई नीबल की एंजियर हैं लेकिन उन्हें काफी बुरा लगता है कि एंजियर के मौत के लिए अब बॉडन को सजा होने वाली है और उसके मरने के बाद उसके बेटी को भी अनात कर दिया है लेकिन एंजियर के उपर उसका कोई भी असर नहीं होता क्योंकि एंजियर ने फाइनल ये अपने पत्नी के मौत का बदला बॉडन से लिया था और एंजियर कटर से कहते हैं कि वो जो मशीन होती है जो उन्होंने उसके क्लोन्स याने उस मशीन से बने हुए डुपलिकेट एंजियर थे और ओरीजनल एंजियर दरसल काफी टाइम पहले ही गायब होके लौड कालडाव बन चुका था ये सुनने के बाद कटर उस मशीन को डिस्पोस करने के लिए तयार हो जाता है तो वही दूसरी तरफ बादन को एंजियर के मुडर के कारण सजा दी जाती है अब एंजियर वापस थेटर जाता है और वहाँ पे एक अंजान आदमी आके एंजियर को शूट कर देता है और यहाँ पे रिवील होता है कि ये दूसरा आदमी और कोई ने विपल की बादन था और यहाँ पे हमें सा दर्वाजे से जाकर अचानक से बॉल दूसरे जगा पहुशने से पहले वो दूसरे दर्वाजे से बाहर आता था यानि इसका दूसरा जुड़वा भाई अल्रेडी दर्वाजे की उस तरफ खड़ा होता था और ये ट्रिक परफॉर्म करने के लिए इतनी बड़ी सच्चाई बॉड़न ने छुपा के रखी थी कि उसका एक जुड़वा भाई भी है और वो पताता है कि दरसल ये बॉड़न का जुड़वा भाई फॉलन था यहाँ पे बॉड़न अपने पतनी सारा से प्यार करता था तो वही फॉलन ओलिविया से लेकिन उनकी सच्चाई सारा या ओ कहता है कि अपने काम के लिए उसने काफी सैक्रिफाइस किया है लेकिन अभी एंजिनियर घुस्से में उसे रोकते हुए कहता है कि मैंने भी अपनी मौत हर रोज अपने आँखों से देखी है उसे भी पता नहीं था कि उसके हर एक शो के बाद कितने लोगों को मरना होगा और वो आखिर में New Transported Man की ट्रिक कैसे की है ये बताता है कि वो हर एक क्लोन उस मशीन से पैदा करता था ताकि दूसरे डोर से वो क्लोन दिखे और हर शो के बाद उन क्लोन को पानी में डूप कर मरना पड़ता था और इसी तरह वो रोज-रोज मर रहा था और ये कहते ही असल कर दो